नमस्ते दोस्तों, आज मैं ब्रेड की एकदम अनोखी और बिल्कुल नई रेसिपी बनाने वाली हूँ, जो खाने में एकदम कुरकुरा और चटपटा लगता है। तो चलिए इस टेस्टी रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। तो मैं यहाँ पर ले रही हूँ पाँच छोटे साइज़ के उबले हुए आलू। तो मैं यहाँ पर आलू पहले ही उबाल करके छील ली थी। अब इसको अच्छे से मैश करेंगे। अगर आप चाहे तो आलू कद्दूकस करके भी ले सकते हैं। तो सारे आलू को चम्मच से अच्छे से मैश कर लेंगे ताकि इसमें एक भी बड़ा टुकड़ा ना रहे। अब मैं यहाँ पर डाल रही हूँ दो छोटे साइज़ के प्याज को एकदम बारीक काट करके और इसी के साथ इसमें डाल देंगे दो तीन हरी मिर्च को भी बारीक काट कर। अब मैं इसमें डाल रही हूँ एक चम्मच सरसों का तेल और स्वाद अनुसार नमक। इसी के साथ मैं इसमें डाल रही हूँ आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा छोटा चम्मच घर का कुटा हुआ धनिया पाउडर और आधा चम्मच पाव भाजी मसाला। आप इसके जगह चाट मसाला या गर्म मसाले का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब इन सारे मसाले को एक बार आलू में अच्छे से मिला लेंगे। तो हम यहाँ पर ज़्यादा मसाला नहीं डाल रहे हैं, बस थोड़े थोड़े करके ही सारे मसाला डाले हैं। इससे ही हमारा चटनी एकदम चटपटा और टेस्टी बनकर तैयार होगा। तो लीजिए यहाँ पर हमारा एकदम चटपटी टेस्टी आलू की चोखा बनकर के तैयार है। अब मैं यहाँ पर ले रही हूँ ब्रेड। तो मैं यहाँ पर छः ब्रेड ले रही हूँ। तो अभी सारे ब्रेड को साइड में रखेंगे और इस तरह से एक ब्रेड को बोर्ड या चकला के ऊपर रखेंगे। अब इसको बेलन से हल्के हल्के हाथों से बेलेंगे। तो इसे हल्के हल्के हाथों से सभी तरफ़ अच्छे से बेलेंगे और इसे बेलकर हल्का सा बड़ा कर लेंगे। अब इसके ऊपर डालेंगे आलू का चोखा। तो आप ब्रेड के ऊपर जितना चाहे उतना आलू की चटनी डाल सकते हैं। चटनी डालने के बाद अब चटनी को ब्रेड के ऊपर अच्छे से फैलाएँगे। तो देखिए बिल्कुल इस तरह से। तो पूरा ब्रेड पर इस तरह से आलू का चटनी लगा देंगे। इसके बाद अब मैं इसके ऊपर डाल रही हूँ टमाटो केचप। अब केचप को भी ब्रेड के ऊपर अच्छे से फैला देंगे। आप टमाटो केचप के जगह दूसरा और कोई चटनी लगा सकते हैं, जो चटनी आपको पसंद हो।
तो चटनी को ब्रेड के ऊपर अच्छे से फैला देंगे। अगर आप बच्चे के लिए बना रही है तो ये बच्चे को नाश्ता बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। बच्चे हो या बड़े, सभी को ये नाश्ता खाने में बहुत ही टेस्टी लगेगा। अब इसके ऊपर दूसरा ब्रेड रख करके इसको हल्का सा दबा देंगे। अब इस तरह से कोई गोल बर्तन या कटोरी लेंगे और ब्रेड को इस तरह से काट लेंगे। वो कटोरा को हल्का हल्का इस तरह से घुमाएँगे तो आसानी से ब्रेड कट जाएगा। तो देखिए बिल्कुल इस तरह से। तो मैं इसको गोल शेप में काट रही हूँ। आप चाहे तो इसे किसी और शेप में भी काट सकती है। तो इसी तरह से सारे ब्रेड को कटोरे से काट लेंगे। यहाँ पर आप इसका शेप अपने हिसाब से छोटा या बड़ा रख सकती है। तो मैं यहाँ पर सारे ब्रेड को काट करके रख ली हूँ। अब मैंने यहाँ पर घोल बनाने के लिए लिया हुआ है आधा कटोरी बेसन और बेसन में मैं डाली हूँ आधा छोटा चम्मच नमक और आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर और इन सारे चीज़ को एक बार अच्छे से मिला देंगे। अगर आपके पास चिली फ्लेक्स और धनिया का पत्ता हो तो आप उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब बेसन में थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके बेसन का एक गाढ़ा सा घोल बना करके तैयार करेंगे। तो देखिए बिल्कुल इस तरह से। तो मैं यहाँ पर बेसन का एक गाढ़ा सा घोल बना करके तैयार कर ली हूँ। तो चलिए अब हम चलते हैं चूल्हे की तरफ। अब चूल्हा पर एक कढ़ाई रखेंगे और कढ़ाई में तेल डाल देंगे। तो यहाँ पर तेल थोड़ा ज़्यादा ही डालेंगे। अब ब्रेड लेंगे और ब्रेड में अच्छे से बेसन का घोल लगा लेंगे। अब बेसन लगा हुआ ब्रेड को गर्मा गर्म तेल में इस तरह से डाल देंगे। डालने के कुछ देर बाद इसको एक साइड से दूसरे साइड पलटा देंगे। तो इसे अलट पलट कर दोनों साइड से अच्छे से पका लेंगे और गैस का फ्लेम मीडियम रखेंगे। तो देखिए यहाँ पर पकौड़ा दोनों साइड से अच्छे से फ्राई हो गया है। अब इसको निकाल लेंगे और इसी तरह से दूसरा ब्रेड में भी बेसन का घोल अच्छे से लगा लेंगे। घोल लगाने के बाद अब इसको गर्मा गर्म तेल में इस तरह से डाल देंगे। डालने के बाद इसे कुछ देर तक ऐसे ही पकने देंगे। कुछ देर बाद इसको एक साइड से दूसरे साइड पलटा देंगे। तो इसी तरह से पकौड़ा को थोड़ा थोड़ा देर पर एक साइड से दूसरे साइड पलटाते हुए दोनों साइड से अच्छे से पका लेंगे और गैस का फ्लेम मीडियम रखेंगे। इसे मीडियम फ्लेम पर ही पकाएँगे। तो देखिए यहाँ पर ये दोनों साइड से अच्छे से पक गया है और इसका कलर भी देखिए एकदम सुनहरा आया है। अब इसको छन्नी में इस तरह से छान लेंगे और अब इस पकौड़ा को निकाल करके किसी प्लेट में रख लेंगे। तो लीजिए दोस्तों, एकदम कुरकुरा चटपटा टेस्टी ब्रेड पकोड़ा बन करके तैयार है।